शुरू करो अंताक्षरी लेके सरस्वती माँ का नाम, अब समय है पढ़ने का, सिलेक्शन में लगाओ ध्यान। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। बात करेंगे साथियों पर्यावरण अध्ययन के प्रैक्टिस पेपर की बात करेंगे। बेहतरीन आप लोगों के द्वारा फीडबैक अच्छा मिल रहा है, आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं। इसी प्रकार हम बेहतरीन प्रैक्टिस पेपर ला रहे हैं आपके कंसेप्ट के अकॉर्डिंग। पूरा यहाँ पे तीस महत्वपूर्ण निचोड़ रहने वाला है। और आपको पता है प्रत्येक प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट जो होता है, प्रत्येक प्रैक्टिस पेपर हम हमारा जो होता है एनसीईआरटी के पैटर्न पर सारे प्रैक्टिस पेपर हैं जो सिलेक्शन के लिए आपके syllabus के अकॉर्डिंग है। और इसके पहले पर्यावरण के प्रैक्टिस पेपर, अन्य सब्जेक्ट के प्रैक्टिस पेपर का लिंक बना दिया गया है जो आई बटन पे मिलेगा। सभी प्रैक्टिस पेपर, सभी क्लासेज फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि राष्ट्रहित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देर न करते हुए फटाफट करेंगे। तीस महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे आपकी ईवीएस के, संपूर्ण कंसेप्ट लिए गएंगे, साथ ही साथ pedagogy के प्रश्न रहेंगे। तीस में से जो भी आप लोगों का इस प्रैक्टिस पेपर पर स्कोर होगा, फीडबैक होगा, आप लोग अवश्य बताइएगा। पहला प्रश्न है, सभी ध्यानपूर्वक अपना अपना फीडबैक कीजिएगा। भारत में पर्यावरणीय शिक्षा केंद्र की स्थापना कहाँ और कब हुई? देहरादून, अहमदाबाद, बेंगलुरु, मुंबई। सभी कमेंट कीजिएगा। राइट ऑप्शन आ चुका है। भारत में पर्यावरण शिक्षा केंद्र की स्थापना कहाँ और कब हुई थी? अहमदाबाद उन्नीस सौ चौरासी। जी हाँ साथियों, 1984। भारत में पर्यावरण शिक्षा केंद्र की जो स्थापना है कहाँ और कब हुई? आपके अहमदाबाद उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। दूसरा प्रश्न है जो कि आप लोगों की स्क्रीन पर है, औपचारिक पर्यावरणीय शिक्षा का अर्थ क्या होता है? प्राथमिक में उच्च स्तरीय शिक्षा में पाठ्यक्रमों द्वारा शिक्षा, व्याख्यानों द्वारा पर्यावरणीय शिक्षा, व्याख्यानों द्वारा पर्यावरणीय शिक्षा, उपरोक्त सभी। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन जो है ऑप्शन से दो और तीसरा जो है रिपीट हुए हैं। <clears throat> तो औपचारिक पर्यावरणीय शिक्षा का जो अर्थ होता है, प्राथमिक में उच्च स्तरीय शिक्षा में पाठ्यक्रमों द्वारा शिक्षा और व्याख्यानों द्वारा पर्यावरणीय शिक्षा। तो उपरोक्त सभी वाला हमारा डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं थर्ड प्रश्न की, जो कि बहुत ही आसान सा प्रश्न है और लगभग सभी टीटी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच, पंद्रह मई, छब्बीस, दो अक्टूबर। दो अक्टूबर को सभी को तो होगा गांधी जयंती की बात करेंगे। तो विश्व पर्यावरण दिवस की अगर बात करें तो पाँच जून को मनाया जाता है, सभी को पता है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सतासी का मुख्य उद्देश्य क्या था? पर्यावरण की संरक्षण करना, ओजोन परत संरक्षण, जैव संरक्षण या इनमें से कोई नहीं। तो प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, गवर्नमेंट टीचर बनना, सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा, सभी फीडबैक कीजिएगा। jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं।
सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं शिक्षा बंधु को नमन करते हैं। बात करेंगे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की। उन्नीस सौ सतासी का जो मुख्य उद्देश्य था साथियों, वह ओजोन परत का संरक्षण करना था, क्योंकि ओजोन परत है जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें होती हैं। ओजोन परत लगभग 92 से 94 प्रतिशत जो है रोकता है, जो यहाँ जीवन के लिए हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और लगातार ओजोन परत पर छिद्र होते जा रहे हैं, इसकी संरक्षण के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बनाया गया था। पांचवा प्रश्न है, अंशिका अपनी कक्षा के छात्र छात्राओं को भ्रमण पर लेकर जाना चाहती हैं। निम्नलिखित में से पर्यावरण अध्ययन कक्षा शिक्षण हेतु सर्वाधिक उपयुक्त हो सकता है? चलचित्र, शॉपिंग मॉल, चिड़ियाघर या उपरोक्त सभी। देखिए आप लोग जानते ही समझते हैं, पर्यावरण में जब भ्रमण की बात की जाती है छात्र छात्राओं की, बालक बालिकाओं की, ठीक है, तो अंशिका एक यहाँ पर अध्यापिका है, मान लीजिए आप ही एक अध्यापिका हैं, अध्यापक हैं, जो छात्र छात्राओं बालक बालिकाओं को भ्रमण पर लेकर जाना चाहते हैं, तो पर्यावरण अध्ययन कक्षा शिक्षण हेतु सर्वाधिक उपयुक्त क्या होगा आपके लिए? चलचित्र, शॉपिंग मॉल ये तो हो ही नहीं सकता, हो जाएगा चिड़ियाघर। C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न जो कि बहुत ही इंटरेस्टेड प्रश्न है, इस प्रकार के अब ज़्यादातर प्रश्न पूछे जा रहे हैं कि बच्चों के द्वारा इकट्ठी गई निम्नलिखित सामग्री में उन्हें पहचानिए जिनके ऊपर हल्के से कांटे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल भिंडी, गुलाब की टहनी, आलू, गन्ना, करेला, लीची, कटहल, खीरा। देखिए प्रश्न क्या किया है, इनको पहचानना जिनमें हल्के से कांटे होते हैं। चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं और आपको बताना है कौन सा सही होगा। देखिए भिंडी, गुलाब की टहनी, गन्ना, लीची, खीरा, भिंडी, गुलाब की टहनी, गन्ना, लीची, ये सारी चीज़ें दी गई हैं। तो आप जानते हैं जो हल्के से कांटे होते हैं भिंडी में होते हैं, गुलाब की टहनी में होते हैं। और गन्ना की बात करेंगे, लीची, कटहल, हल्के से कांटे की बात कर रहे हैं। अब आप बोलेंगे गन्ना में कैसे कांटा होता होगा, ठीक है ना। तो अदर ऑप्शन देखिए, खीरा में तो होता नहीं है, कि होता है सभी होता है, खीरा में भी होता है। गुलाब की टहनी हो गया, करेला, करेला में भी होता है, लीची, कटहल, खीरा, सभी कमेंट कीजिए। तो यहाँ पर ए, मुझे लगता है कौन सा ऑप्शन सही होना चाहिए, सभी लोग बताइए, क्योंकि गन्ना वाला तो ऑप्शन नहीं होगा, तो फिर आपका कौन सा होगा, डी होना चाहिए। फिर गुलाब की टहनी में होता है, करेला में भी होता है, लीची में भी होता है, कटहल हो गया, खीरा हो गया, तो डी ऑप्शन यहाँ पर होना चाहिए। आपके अकॉर्डिंग जो है आप लोग भी बता सकते हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। शीतल दिल्ली से जम्मू कश्मीर की यात्रा कर रही है। यात्रा के दौरान वह पटियाला में एक समूह नृत्य कर रहा होता है, उसको देखती है। यह नृत्य उसमें उसे अपने पड़ोस के नृत्य से भिन्न नजर आता है। यह नृत्य हो सकता है। पहली बात तो है दिल्ली से जम्मू कश्मीर की यात्रा करती है। कौन? शीतल यात्रा करती, तो वह दिल्ली की रहने वाली होगी, तभी दिल्ली से जम्मू कश्मीर की यात्रा कर रही है।
इसके दौरान वह पटियाला में एक समूह नृत्य कर रहा होता है, उसको देखती है। तो पटियाला कहाँ का क्षेत्र का इलाका है, अब हमें ये भी जानना चाहिए, ठीक है। जो पटियाला हमारा दिया गया है आपके स्क्रीन पर, ये पटियाला किस इलाका का क्षेत्र होगा ये हमें पता होना चाहिए। और नृत्य के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो ये नृत्य कहाँ का हमारा हो सकता है? तो ये नृत्य हमारे बिहू, भारतनाट्यम, भांगड़ा, शांग कौन सा हो सकता है? सभी को जानते हैं, जब भी हम पटियाला की बात करें तो भांगड़ा अवश्य आ जाता है, ठीक है। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और इस प्रकार की कहानी के माध्यम से या कथन के माध्यम से तीन चार लाइन का कथन दे दिया जाता है और वहाँ पे प्रश्न पूछ लिया जाता है। और ई वी एस में इसी तरफ से ज़्यादातर या इसी टाइप से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, चक्रवात से सर्वाधिक विनाश किस क्षेत्र में होता है? हिमालय क्षेत्र में, गंगा मैदान, समुद्र तट या पठारी क्षेत्र की बात करेंगे। तो चक्रवात से जो सर्वाधिक विनाश किस क्षेत्र में होता है? समुद्र तटीय में जो होता है चक्रवात से सर्वाधिक विनाश होता है। जब देखते हैं चक्रवात आता है, जो समुद्र के किनारे होते हैं, मान लीजिए समुद्र है और ठीक है, और यहाँ घर बने हुए हैं, ये किनारा है, तो यहाँ पर चक्रवात होता है, जल भरा हो जाता है, बाढ़ भी आ जाती है यहाँ पे, ठीक है। तो समुद्री तट पर जो है आपके सर्वाधिक विनाश चक्रवात के द्वारा देखा जाता है। अगला प्रश्न है, भूकंपीय हलचलों का मापन किस यंत्र द्वारा किया जाता है? बैरोमीटर, सिस्मोग्राफ, क्लाइमोग्राफ या हाइग्रोमीटर? सभी कमेंट कीजिएगा। तो भूकंपीय हलचल का मापन सभी लोग जानते हैं किसके द्वारा? सिस्मोग्राफ के द्वारा या सिस्मोग्राफ यंत्र के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न क्या दिया गया है, गुजरात का भुज शहर किस प्राकृतिक आपदा के कारण ध्वस्त हुआ था? भूकंप, चक्रवात, बाढ़, अकाल। सभी मेरे प्यारे प्यारे मित्रों की, प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, टीटी एग्जाम को क्रैक करना, सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। तो गुजरात का जो भुज शहर है साथियों, वह किस प्राकृतिक आपदा के कारण ध्वस्त हुआ था? वह आपका हो जाएगा चक्रवात की बात करेंगे कि भूकंप की बात कर रहे हैं, सभी बताइए। भूकंप इज द राइट आंसर हो जाएगा। देखिए 2001 का गुजरात भूकंप, जिसे भुज भूकंप के नाम से जाना जाता है, और 26 जनवरी 2001 को भारत के इक्यानवें गणतंत्र दिवस की सुबह आठ बज के छियालीस बजे हुआ यह भूकंप, जो दो मिनट से अधिक समय तक चला और इसका केंद्र भारत के गुजरात के कच्छ जिले के, इसका केंद्र जो था भारत के गुजरात के कच्छ जिले से भचाऊ तालुका से चबारी गांव के लगभग 9 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में था। ठीक है, इसका केंद्र जो है, ये भूकंप का केंद्र जो है भारत के गुजरात के कच्छ जिले के भचाऊ तालुका के चंबारी गांव। ठीक है, तो ये याद रखिएगा 26 जनवरी 2001 और भारत के फिफ्टी वन या इक्यानवे गणतंत्र दिवस की सुबह आठ बज के छियालीस मिनट पर लगभग दो मिनट तक यह, या दो मिनट समय तक यह भूकंप रहा।
आपकी कक्षा एक छात्र जिसने खाना पीना छोड़ दिया है वह उसकी त्वचा भी शुष्क तथा पीली पड़ गई है, इसमें किस रोग या बीमारी से ग्रस्त हो सकता है? मान लीजिए आपकी नियुक्त होती है, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनते हैं, तो आप ही कक्षा का एक छात्र जिसने खाना पीना छोड़ दिया हो और उसकी त्वचा भी आपको देख रहे होंगे शुष्क पड़ गई है, पीली पड़ रही है, तो बच्चा किस रोग से या रोग या बीमारी से ग्रस्त हो सकता है? बुखार, खांसी, क्षय रोग, पीलिया, कौन सा ऑप्शन सही होगा? देखिए डायरेक्ट यहाँ पे आंसर दे दिया गया है, शुष्क तथा पीली पड़ जाना। तो कोई भी किसी भी इंसान का जब शुष्क और पीला पड़ जाता है त्वचा, तो वह पीलिया की ही शिकायत ज़्यादातर होती है। D option is the right answer हो जाएगा। देखिए पीलिया की बात करेंगे तो एक प्रकार के पीलिया नान व एव नान वी के तरह पीलिया रोग की छूत लगने से तीन या तीन से छः सप्ताह के बाद ही रोग के लक्षण प्रकट होते हैं। दूसरे प्रकार की पीलिया जो होती है वायरल हेपेटाइटिस की बात करेंगे, ये रोग की छूत के छः सप्ताह बाद ही रोग के लक्षण प्रकट होते हैं। पीलिया रोग के कारण क्या होता है? रोगी को बुखार रहना, भूख न लगना, चिकनाई वाले भोजन से अरुचि होना, जी मिचलाना, कभी-कभी उल्टियाँ होना, सिर में दर्द होना, सिर के दाहिने भाग में दर्द होना, आँख व नाखून का रंग पीला पड़ना, पेशाब पीला आना, अत्यधिक कमजोरी और थका थका सा लगना, ये सारे कारण हैं पीलिया रोग के कारण। अगला प्रश्न क्या दिया गया स्क्रीन पर है, किस पर्यावरणविद ने जैव विविधता संरक्षण क्षेत्र का सिद्धांत दिया? गेलार्ड नीलसन ने, नामन नॉर्मन मेयर्स ने, जॉन मुयर ने, इनमें से कोई नहीं। तो साथियों नॉर्मन मेयर्स पर्यावरणविद हैं जिन्होंने जैव विविधता संरक्षण क्षेत्र का सिद्धांत दिया, तो नॉर्मन मेयर्स हो जाएगा। B option is the right answer, correct answer हो जाएगा। नॉर्मन मेयर्स एक ब्रिटिश पर्यावरण थे जिन्होंने जैव विविधता संरक्षण का सिद्धांत की खोज की थी। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न, थर्टीन नंबर प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर है, क्या पूछा जा रहा है। पर्यावरण अध्ययन कक्षा की पाठ्यपुस्तक में कल्पना चावला शीर्षक पाठ में कल्पना चावला के अनुभवों का वर्णन मिलता है, इसे शामिल करने का यह किसके कारण हो सकता है? यह अंतरिक्ष में भौतिक स्थितियों का वर्णन करती है, यह गुरुत्वाकर्षण की अवधारणा को समझने में मदद करती है, यह स्त्री पुरुष लिंग जेंडर रूढ़िवाद, रूढ़िवादिता को चुनौती देती है, यह अंतरिक्ष यात्रियों की ज़िंदगी में झांकने का अवसर देती है। देखिए जब भी कल्पना चावला की बात करेंगे, इनके शीर्षक पाठ चा, कल्पना चावला जी के शीर्षक हैं और इनके पाठ कल्पना चावला के अनुभव का वर्णन मिलता है। इसे जो शामिल करने या करने का कारण हो सकता है पाठ्यपुस्तक में कि यह अंतरिक्ष यात्रियों की ज़िंदगी में झांकने के एक अवसर देता है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और आपके अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन हो आप लोग अपना फीडबैक कर सकते हैं, क्योंकि आपका कमेंट, आपका फीडबैक सर्वोपरि है, शर्मान है प्रत्येक शिक्षक बंधु का, प्रत्येक भाई बहन का। आवर फैमिली की बात करेंगे, टीचर्स फैमिली की बात कर रहे हैं।
अगला प्रश्न है, सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा, मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया में सम्मिलित है। देखिए जो मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया होती है उसमें बालू का फैलाव सम्मिलित है, मृदा में जैविक तत्वों का भाव, जल अभाव या उपरोक्त सभी। देखिए मरुस्थलीकरण की जब भी बात की जाती है तो इस प्रक्रिया में बालू का फैलाव, मृदा में जैव जैविक तत्वों का भाव या जलाभाव, ये उपरोक्त सभी वाला सही हो जाएगा। तो ये सभी जो है मरुस्थली प्रक्रिया में सम्मिलित हो जाएंगे। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में हाथियों के संरक्षण हेतु हाथी परियोजना का शुभारंभ उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, उन्नीस सौ बयासी में, उन्नीस सौ बानवे में या दो हज़ार दो में हुआ था। सभी कमेंट कीजिएगा, प्रत्येक शिक्षा बंधु, भाई बहन, गृहिणी सभी कमेंट कीजिएगा। तो भारत में हाथियों के संरक्षण हेतु हाथी परियोजना का शुभारंभ साथियों आपके नाइनटीन नाइन्टी टू, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। तो यहाँ पे आप लोगों का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Option number C is the right answer, correct answer हो जाएगा। देखिए हाथी परियोजना भारत सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में शुरू की थी और इसका उद्देश्य था हाथियों की सुरक्षा, हाथियों की जनसंख्या बढ़ाना। अगला प्रश्न दिया गया है कि पर्यावरणीय शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? आप सभी लोग शिक्षक बंधु हैं, सभी कमेंट कीजिएगा। पर्यावरणीय शिक्षा का मुख्य उद्देश्य, पर्यावरणीय शिक्षा मानव की पर्यावरण जन चेतना को जागृत कर मानवीय आचरण को संतुलित करती है। पर्यावरणीय शिक्षा खुले पर्यावरण में वृक्षों के नीचे बैठकर दी जाने वाली शिक्षा, या पर्यावरण शिक्षा में पर्यावरण के तत्वों, इसमें भौतिक, जैविक, सांस्कृतिक की शिक्षा प्रदान की जाती है। यह ऑप्शन नंबर जो डी दिया गया है कि पर्यावरण शिक्षा में वायुमंडल के तत्वों का ज्ञान प्रदान किया जाता है। देखिए पर्यावरणीय शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है, पर्यावरणीय शिक्षा मानव की पर्यावरण जन चेतना को जागृत कर मानवीय आचरण को संतुलित करती है। पहला option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरणीय शिक्षा कार्यक्रम आई ई ई पी का शुभारंभ हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में, पचहत्तर में, बयासी में, पचासी में। तो अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरणीय शिक्षा कार्यक्रम जो आई ई ई पी है दोस्तों, इसका शुभारंभ आपके उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों का B option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम आई ई पी वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में अस्तित्व में आया। दो दशकों के लिए यूनेस्को और यूनेप ने अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम उन्नीस सौ पचहत्तर टू उन्नीस सौ पंचानवे का नेतृत्व किया, जिसने पर्यावरण जागरूकता के लिए शिक्षा को कैसे जुटाना है इसके लिए एक दृष्टि निर्धारित की और व्यवहारिक मार्गदर्शन दिया। अगला प्रश्न है, पर्यावरणीय शिक्षा में किसकी शिक्षा दी जाती है? पर्यावरणीय ज्ञान की, पर्यावरणीय समस्याएं की, पर्यावरणीय प्रबंधन एवं सतत विकास की या उपरोक्त सभी की। आप जानते हैं, समझते हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं कि पर्यावरणीय शिक्षा में किसकी शिक्षा दी जाती है? पर्यावरणीय ज्ञान की शिक्षा दी जाती है, पर्यावरणीय समस्याओं की शिक्षा दी जाती है और पर्यावरणीय प्रबंधन एवं सतत विकास की शिक्षा दी जाती है। इसलिए यहाँ पर आपका option number D is the right answer, उपरोक्त सभी वाला या उपयुक्त सभी वाला सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया गया है, पर्यावरणीय या पर्यावरण अध्ययन कक्षा में अध्यापक अध्यापिका को प्रश्न पूछते हुए निम्न बातों का ध्यान रखना अनिवार्य है। देखिए, जब लोग आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, शिक्षक बंधु बनेंगे, तो आप लोगों को जो है पर्यावरण अध्ययन से संबंधित जब आप प्रश्न पूछेंगे तो आपको कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखना होगा। वह आपको कौन सी बातें हैं वो आपको बताना है। प्रश्न शिक्षार्थियों में उत्सुकता जगाते हैं, प्रश्न प्रकरण को संदर्भपरक बनाने में मदद करते हैं, प्रश्नों से चिंतन उद्दीप्त किया जा सकता है। तो ये हमारे तीनों जो हैं, इन तीनों बातों का आपको ध्यान रखना अनिवार्य है, एक शिक्षक के रूप में, एक अध्यापक अध्यापिका के रूप में। D option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसी क्रिया को प्रारंभ करते समय ध्यान रखना चाहिए कि सभी प्रतिभागियों को पर्याप्त अवसर मिले, केवल दो समूहों हों और प्रत्येक में बहुत से विद्यार्थी हों। सुनिश्चित करें कि लड़के या लड़कियों के समूह अलग-अलग हों या उपरोक्त सभी। देखिए यहाँ पे उपरोक्त सभी वाला दिया गया तो ज़्यादातर आप लोग उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन चुनते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। देखिए किसी क्रिया को प्रारंभ करते समय ध्यान रखना चाहिए कि सभी प्रतिभागियों को पर्याप्त अवसर मिले। ठीक है, सभी प्रतिभागियों को पर्याप्त अवसर मिलना चाहिए। जैसे आपका एग्जाम होगा, ठीक है, 150 क्वेश्चन होंगे तो आपको 150 मिनट ही टाइम सभी को मिलेगा। ठीक है, उसी प्रकार आपको भी इसी प्रकार बच्चों पर भी करना है। ठीक है, किसी क्रिया जब आप करते हैं प्रारंभ करते समय ये भी ध्यान रखें कि सभी प्रतिभागियों को पर्याप्त अवसर मिले। पहला option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। मध्य प्रदेश योजना मंडल का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री जी, योजना विभाग के सचिव, प्रसिद्ध अर्थशास्त्री या योजना मंत्री की बात करेंगे। सभी कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। तो मध्य प्रदेश योजना मंडल का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? मुख्यमंत्री जी होते हैं, यह ध्यान दीजिएगा। पहला option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में समुद्र तटीय भागों में आने वाले तूफान कहलाते हैं चक्रवात, बाढ़, ज्वार या टाइफून। सभी बताइएगा, सभी कमेंट कीजिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। भारत में समुद्र तटीय भागों में आने वाले तूफान क्या कहलाते हैं? यहाँ पे typhoon is the right right answer CTET ने माना है। आपका जो भी हो आप लोग अपना अपना कमेंट फीडबैक बता सकते हैं। अगला प्रश्न है, भूस्खलन से प्रभावित क्षेत्र आपका थार मरुस्थल है, समुद्र तट है, हिमालय क्षेत्र है या गंगा का मैदान है। मेरे सभी प्यारे मित्र, मेरे सभी शिक्षक बंधु भाई बहन, आपका कमेंट आ चुका है, फीडबैक आ चुका है और कमेंट में आपका आंसर कह रहा है कि भूस्खलन से जो प्रभावित क्षेत्र होता है वह ज़्यादातर हिमालय क्षेत्र में होते हैं। अभी हाल ही में हमारे देश के काफ़ी सारे सैनिक अभी शहीद हुए हैं, मैं उनको तहे दिल से हम उनको नमन करते हैं।
भूस्खलन से अभी पहाड़ी इलाकों में आपने देखा होगा हिमालय क्षेत्र में भूस्खलन हुआ था। तो क्योंकि मैं एक देश प्रेमी हूँ और देश प्रेम से मैं हमेशा प्रिय रहता है, मेरे अंदर एक अलग सा जुनून रहता है दोस्तों, और उनकी फीलिंग भी बहुत ही बेहतरीन होती है। ठीक है, जब भी कोई सॉन्ग होता है और मैं हमेशा गुनगुनाता रहता हूँ, कुछ ना कुछ एक अपने आप में मोटिवेट करता रहता हूँ। और बचपन की हमारी ख्वाहिश थी इंडियन आर्मी में ज्वाइन होने की, तो एक अलग ही रौब होता है। और हमारे इलाके में काफ़ी सारे इनकी जो प्रोग्रेस है और इनका जो दिल से तहे दिल में हमारे जो इंडियन आर्मी है वो विराजमान रहते हैं। ठीक है, आप सभी स्वागत करते हैं। और सभी तो बात करेंगे प्रश्न की कि भूस्खलन में जो प्रभावित होता है, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु यहाँ पे जय हिंद कमेंट कीजिएगा। उन सभी शिक्षक बंधु, उन सभी शहीद हमारे प्रिय भाईजन होंगे, मित्र होंगे, देश के वीर सपूत हैं, सभी यहाँ पे जय हिंद कीजिएगा एक बार, सभी लोग कमेंट कीजिए। भूस्खलन से प्रभावित क्षेत्र हमारा हिमालय क्षेत्र होता है। C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के संदर्भ में पाठचर्या की क्या विशेषता होनी चाहिए? विषयानुसार, तकनीकी शब्दावली, अध्यापक अनुभव और संदर्भों से जोड़ना या उपरोक्त सभी। सभी कमेंट कीजिएगा। पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के संदर्भ में पाठचर्या की क्या विशेषता होनी चाहिए? तकनीकी शब्दावली नहीं होनी चाहिए। प्रश्न क्या किया, क्या नहीं होनी चाहिए? तकनीकी शब्दावली नहीं होनी चाहिए, बाकी विषयानुसार होना चाहिए, अध्यापक अनुभव और संदर्भों से जोड़ना चाहिए, ठीक है, लेकिन आपके तकनीकी शब्दावली नहीं होना चाहिए। इसलिए according to questions right option number B option is the right answer. अगला प्रश्न क्या दिया गया है? प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य संबंधित है। अवलोकन, मापन जैसे कौशलों का विकास करना, खोजने का अवसर प्रदान करना, सामाजिक परिवेश के प्रति संवेदनशीलता विकसित करना, उपरोक्त सभी। तो प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने का उद्देश्य जो संबंधित है साथियों वह हमारा ये सभी हो जाएंगे। अवलोकन, मापन जैसे कौशलों का विकास करना, खोजने के अवसर प्रदान करना, सामाजिक परिवेश के प्रति संवेदनशीलता विकसित करना। तो यहाँ पे डी ऑप्शन उपयुक्त सभी वाला हमारा सही हो जाएगा। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की कि पर्वतीय क्षेत्रों में पर्यटकों को अपने विश्राम शिविर कहाँ लगाने चाहिए? पर्वतीय या स्थलों पर, खड़े ढाल के नीचे, खुले स्थानों पर या पहाड़ी पर लगाना चाहिए। तो पर्वतीय, पर्वतीय क्षेत्रों में पर्यटकों को जो है अपने विश्राम शिविर कहाँ लगाने चाहिए? खुले स्थानों पर लगाना चाहिए। C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ठोस अपशिष्टों का स्रोत कौन सा नहीं होगा? उद्योग, कृषि, समुद्री परिवहन, खनन। सभी कमेंट कीजिएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। साथियों, एग्जाम फतेह की तैयारी चल रही है, सिलेक्शन की तैयारी चल रही है। इस बार आउट ऑफ 150 में से 125 प्लस का score crack TT crack exam करने की, प्राप्त करने की तैयारी चल रही है, प्रिपरेशन चल रही है। और आपका फीडबैक भी आ चुका है कि ठोस अपशिष्टों का स्रोत कौन सा नहीं हो सकता है, कृषि की बात करें।
कृषि नहीं हो सकता है, बाकी उद्योग, समुद्री परिवहन, खनन ये हो सकता है, कृषि आपका नहीं हो सकता। ठीक है, B option is the right answer, correct answer हो जाएगा। आइए बात करते हैं, दो तीन प्रश्न और बचे हुए हैं इस प्रैक्टिस पेपर पर आपके। ये प्रैक्टिस पेपर नाइन है, इसके पहले आठ प्रैक्टिस पेपर हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका आपको प्लेलिस्ट बना दिया है। mptet varg 3 प्रैक्टिस पेपर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। प्रश्न है कि विश्व की प्रमुख जो प्रमुख हैं आपात स्वयंसेवी संस्था कौन है? रेड क्रॉस है, रेड सर्कल है, रेड ट्रायंगल है या रेड लाइन हो जाएगा। तो विश्व की प्रमुख आपात स्वयं सेवी जो संस्था है वह रेड क्रॉस की बात करेंगे। पहला option is the right answer, correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया कि झूमिंग क्या है? व्यापार है, खनन है, कृषि है, पशुपालन है। ठीक है, तो झूमिंग कृषि आप लोग सभी लोग सम्मिलित होंगे। और झूमिंग, झूमिंग कृषि की अगर बात करें तो कौन सा राज्य है जो जहाँ पर झूमिंग कृषि की जाती है? नीचे आप लोग कमेंट कीजिएगा। ठीक है, अगर आप मिजोरम से जुड़े हों तो आपने एनसीईआरटी बुक पढ़ी होगी तो मिजोरम का जरूर जिक्र हुआ होगा झूमिंग कृषि के बारे में। तो C option is the right answer, correct answer हो जाएगा। और इस प्रैक्टिस पेपर का तीसवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न आ चुका है। सभी कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। भारत में वनों के विनाश करने वाली जो आदिवासी जाति है कौन सी है? सभी कमेंट कीजिएगा। गोंड है, ठीक है, वनों में निवास करने वाली, ठीक है, सॉरी यहाँ पे शायद मिसप्रिंट हुआ है बोलने में, कि भारत में वनों में, ठीक है, निवास करने वाली आदिवासी जाति जो सबसे ज़्यादा वनों पर निवास करती है वह आपकी आदिवासी जाति कौन है? गोंड, शकाई, पिग्गी, बंजरा। सभी कमेंट कीजिएगा। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा साथियों? हम बात करेंगे गोंड की। ये प्रैक्टिस पेपर हम कंप्लीट कर चुके हैं, आप लोग ज़रूर फीडबैक कीजिएगा। तीस में से आप लोगों का फीडबैक क्या है। और अंत में हमने एक मोटिवेशन लाइन पढ़ी थी कि आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा, बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य ज़रूर बेहतर होगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। जल्द मिलते हैं अगले क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। शुभ रात्रि दोस्तों।